Banerjee जी के राज में चिटफंड घोटाला हो, कोयला घोटाला हो या फिर कट मनी हो, और अब जिस तरह से शिक्षकों का घोटाला हुआ और 21 करोड़ रुपया एक सहयोगी के घर पे मिला, तो आप कल्पना कीजिए कितना बड़ा घोटाला होगा। Mamata Banerjee जी भ्रष्टाचार के रिकॉर्ड तोड़ रहे हैं। Mamata Banerjee और अरविंद केजरीवाल जी में होड़ लगी है कि कौन ज्यादा corruption करता है। केजरीवाल जी ने डिपार्टमेंट कोई नहीं रखा, लेकिन बाकी मंत्रियों को डिपार्टमेंट देकर पूरी खुली छूट दे रखी है लूट करने की। मनीष सिसोदिया जी ने भ्रष्टाचार जो किया है, जो शराब की कंपनियों को जिस तरह से खुली छूट दी गई, 144 करोड़ रुपया वापस किया गया, ये अपने आप में दिखाता है पंजाब चुनाव से पहले कितना बड़ा घोटाला आम आदमी पार्टी ने किया और उस पर पर्दा डालने का काम किसी और ने नहीं, स्वयं अरविंद केजरीवाल जी ने किया है। जो पहले भ्रष्टाचार के खिलाफ कभी बात करते थे, राजनीति में आकर खुद भ्रष्टाचार में इतना डूब गए हैं कि आज जवाब नहीं दे पा रहे हैं। कभी सत्येंद्र जैन तो कभी मनीष सिसोदिया तो कभी कोई और, एक के बाद दूसरा आम आदमी पार्टी का नेता भ्रष्टाचार में डूबा हुआ पाया मिल रहा है। तो Mamata Banerjee जी कहां पीछे रहती? TMC stands for the mountain of corruption, the mountain of corruption. एक भ्रष्टाचार का बड़ा पहाड़, एक अड्डा तृणमूल कांग्रेस बन गई है, उनकी सरकार बन गई है, जहां करोड़ों की लूट होती है। Mamata Banerjee जी मूक दर्शक बनकर चुप रहती हैं और उनके प्रशासन में प्रशासन को लूट की खुली छूट है, उनके मंत्रियों को लूट की खुली छूट है। तो अरविंद केजरीवाल जी भी पीछे नहीं रहे, लूट की खुली छूट उन्होंने अपने मंत्रियों को दे रखी है। उनके इस्तीफे लेने की बजाय स्वयं मुख्यमंत्री संरक्षण करने आते हैं। अरविंद केजरीवाल जी जवाब देने से कतराते हैं। आखिरकार घबराहट क्यों है अरविंद केजरीवाल जी? डरते क्यों हैं? क्यों छिपाते हैं? क्या मनीष सिसोदिया जी और सत्येंद्र जैन जी का इस्तीफा लेने में डर लगता है कि खुद भी उसमें भागीदार हैं? आखिर कौन-कौन इस निर्णय में भागीदार है, उन सबको जवाब देना चाहिए। एक भी सवाल का जवाब अब तक केजरीवाल जी नहीं दे पाए।